अगर आप इन तीनों में से कोई एक प्रेडिंग अकाउंट हमारे पार्टनर रेफरल आइडी के अंडर अगर आप ओपन करते हैं तो आपको हमारी जो इंट्राडे प्रीमियम मिंबर्शिप है वो आपको अपसुलूटली फ्री में मिल सकते हैं उसके लिए आपको करना क्या है जस्त यहां apply here के ऊपर click करना है तो जैसे यह web page open होगा तो आपके या पर details आपको इंटर करने हैं तो online process शुरू हो जाएगी एक दिन में account open हो सकता है अगर आपके documents ready है तो account open होने के बाद आपका जो client ID है वो आपको हमें इस number पर call करके confirm करना है ताकि हम आपको intraday premium membership में add कर सके तो यह एक चोटा इंट्रो था trading fab के बारे में Good morning friends welcome once again to nifty analysis from tradingfab.in आज 20th August 2020 थर्सड़ है सुभे के 8 बचकर 48 minutes हो रहे थर्सड़ है weekly expiry का दिन है काफी volatile market हो सकता है सबसे पहले कल के analysis का quickly review करते है यह कल का picture है यानि 19th August after market hour से picture लिया हुआ है कल का video अगर आपको देखना है दो पर या i-button में आपको उसकी link मिल जाएगी तो कल के plan के according हमारा breakout level बन रहा था 11,402 जो की resistance का level था कल हमने option chain का data देखा था वहां पर काफी सारे हुआ है तो positions open थे 11,400 के पास call segment में तो यहां पर कल gap up open हुआ लेकिन sustain नहीं कर पाया उपरी levels पर और towards south की तरफ जब ही आया तो exact breakout level के पास इसने resistance face किया और hammer जैसा candle stick के आप पर इसने form किया और उसके बाद फिर से जब यह उपर की तरफ किया तो इसने 11,439 ही हमारा second target भी यहां पर एचे हुआ हुआ और फिर जहां पर exact सुबह इसने resistance face किया ता वहां पर ही इसने फिर से एक बार hurdle face किया और फिर से towards south की तरफ आके यह close हुआ तो उपरी levels पर यहां पर काफी दिक्कत हो रही दिन ifte index को sustain करने के लिए तो कल के plan के according अगर trade करते तो around 16 point का यहां पर trade करने का मोगा था तो यह तकल के analysis का quickly review global market के हाला देख लेते हैं कल अमेरीकी बाजार 64 point के गिरावट के साथ बंद हुए फेडरल लिजा उन्हें थोड़ी आशंका जता ही है economic recovery के बारे में उसके बाद थोड़ा pressure आते हुए देखने को मिला है European market भी देखे तो कल तेजी करते हुए हरे निशान में बंद हुए लेकिन आज एशियाई बाजार जब खुले तो SGX Nifty 132 point के गिरावट दिखा रहा है Japanese index 161 point के गिरावट दिखा रहा है लगभग सभी एशियाई बाजार इस समय लाल निशान में ट्रेड कर रहा है दिखने को मिल रही है चलते है डेली निफ्टी के चार्ट पे पहले मंतली चार्ट को फिर से एक बार अनलिसिस करेंगे अगर आप कई दिनों से फॉलो कर रहे हमें तो जैसे कि हम यहां पर यह हडल फेस कर रहे है यह जो लॉंग बेरिश केंडल है उसका यह जो हाय है यह अरूं 11,433 के पास है यहां पर निफ्टी इंडेक्स यह हडल फेस कर रहा है इसकी ऊपर सस्टेन नहीं हो पार है कल भी हमने देखा इसी लेवल के पास इसने हडल फेस किया रेजिस्टेंस फेस किया और उपर से फिर से यह तूवर्ट साउथ की दर अबू करने लगा ट्रेडिंग करता हुआ देखे इस लेवल के अंदर तो यह मंतली चार्ट के ही सबसे रेजिस्टेंस और सपोर्ट के लेवल सारे चलते है डेली चार्ट में जैसे कि हमने यह पर फिर से एक्स्टेंशन लेवल को ड्रॉ किया था निफ्टी इंडेक्स ओपन होने के बाद कर तो यह से हो सकता है एक फिर से हमें ट्रेंड इस स्विंग बनते हुए दिखाई दे जैसे कि आज ग्लोबल मार्केट भी कमजोर दिखाई दे रहे है अगर निफ्टी इंडेक्स कल के हाई के ऊपर सस्टेंट करने लगता है तो नेक्स हमारा टार्गेट होगा 11,486,500 के पा तो यह सकता है यहां से कमजोरी और यहां से गिरावट देखने को में सकती है तो यह डेली चार्ट का सीनारियो चलते 60 मिनिट के चार्ट में आज के लिए इंट्राडे लेवल क्या हो सकती है उसको ऐडेंटिफाइ करेंगे हो सकते है आज के अप डाउन ओपनों फिर से एक पोइन का तो यह कमजोरी बातिक होना है 11354 सकता है यहां गर यहां आजको होता है तो यह इहां जीया है. और तभी हमारा फोर्स तर्गेट होगा 11,337 एक हमारा 1st तर्गेट होगा और 2nd तर्गेट होगा अगर एक्स्ट्रिम गपट empieza, तो इन लेवल्लह सीचे सेंड तर्गेट के नीचे संथेड होने नीजे एक हाफ एन आरले चार्ट में तो ही इंट्राडे के लिए शौट पोजिशन मना सकते हैं अदर्वाइस गैप डाउन ओपन होने के बाद सपोर्ट लेके बाउंस बैक होने के उमीद भी है अधि हमारा फॉस्ट अर्गेत होगा 11464 यह हमारा फॉस्ट अर्गेत होगा 11484 यह हमारा सेके टार्गेत होगा तो यह आज के लिए निफ्टी के इंट्राडे लेवल से अगर आपको ये वीडियो आनलीसिस अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, कमिट जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें So thank you very much and happy today